Vitamin C को ascorbic acid के नाम से भी जाना जाता है। Vitamin C हमारे शरीर के लिए बहुत ज़रूरी है। यह एक antioxidant है। Antioxidant हमारी कोशिकाओं को मुक्त कणों के प्रभाव से बचाते हैं। Vitamin C हमारे शरीर को हमारे द्वारा खाए जाने वाले भोजन से आयरन को अवशोषित करने में मदद करता है। Vitamin C हमारी प्रतिरक्षा प्रणाली को मजबूत करने में भी मदद करता है। इसके अलावा vitamin C न्यूट्रोफिल यानी सफ़ेद रक्त कोशिकाओं के विकास में मदद करता है। ये हमें श्वसन संक्रमण और कोरोना वायरस जैसी बीमारियों से बचाता है, खासकर बरसात के मौसम में। ये जोड़ों के लिए भी बहुत उपयोगी है। Vitamin C त्वचा, रक्त वाहिकाओं और हड्डियों को स्वस्थ रखने में भी बहुत सहायक होता है। दांतों और मसूड़ों को मजबूत रखने में मदद करता है। प्रतिदिन कितना Vitamin C आवश्यक है? पुरुषों को प्रतिदिन 90 मिलीग्राम और महिलाओं को 75 मिलीग्राम Vitamin C की आवश्यकता होती है। Vitamin C की कमी से बचने के लिए अगर आप ये टॉप 10 फूड्स खाएंगे तो ये आपकी सेहत के लिए अच्छा रहेगा। हमारे Dr. Malleswara Rao का कहना है कि जो सब्जियां और फल बहुत खट्टे होते हैं उनमें भी Vitamin C भरपूर मात्रा में होता है। आम। कच्चे आम में Vitamin C प्रचुर मात्रा में होता है। आम में 36 मिलीग्राम Vitamin C होता है। पके आम में आमतौर पर कच्चे आम की तुलना में Vitamin C कम होता है। आम में Vitamin C, ए और अन्य प्रकार के कैरोटीनॉइड भी होते हैं। अनानास। अनानास विटामिन ए और सी से भरपूर होता है। अनानास में सैंतालीस मिलीग्राम Vitamin C होता है। इसी तरह ये अन्य पोषक तत्व भी प्रचुर मात्रा में उपलब्ध होते हैं। स्ट्रॉबेरी। 100 ग्राम स्ट्रॉबेरी में अट्ठावन मिलीग्राम Vitamin C होता है। इसमें कैलोरी कम और फाइबर अधिक होता है। इनमें विभिन्न प्रकार के antioxidant भी होते हैं। पपीता। पपीते में Vitamin C और विटामिन ए अच्छी मात्रा में होते हैं। प्रत्येक 100 ग्राम में लगभग 60 मिलीग्राम Vitamin C होता है। पपीते में carotene, vitamin B, folate, potassium, magnesium और फाइबर जैसे अन्य पोषक तत्व भी होते हैं। खट्टे फल। ऐसा कहा जाता है कि खट्टे फल Vitamin C से भरपूर होते हैं। अगर आप इन फलों को रोजाना खाएंगे या जूस के रूप में पिएंगे तो आपको कई फायदे मिलेंगे। खट्टे फलों में Vitamin C की मात्रा फल की विविधता, आकार और पकने सहित कई कारकों पर निर्भर करती है। संतरे में 70 से 90 मिलीग्राम होता है। चकोतरा 80 से 100 मिलीग्राम, 30 से 40 मिलीग्राम नींबू। एक कप संतरे के जूस में 124 Vitamin C होता है। इसका मतलब है कि अगर हम इनमें से एक पीते हैं तो हमारे शरीर को प्रतिदिन पर्याप्त Vitamin C मिलेगा। नींबू के प्रति 100 ग्राम रस में तिरपन मिलीग्राम Vitamin C होता है। इसका सेवन जूस या अचार के रूप में भी किया जा सकता है।
क्रूसिफेरस श्रेणी में सब्जियां। पत्ता गोभी परिवार की सब्जियां आपके Vitamin C की दैनिक खुराक प्रदान करती हैं। देखिए कौन सी है वो सब्जियां। ब्रोकोली एक कप कटी हुई 80 मिलीग्राम। केल एक कप कटा हुआ 80 मिलीग्राम। ब्रसल स्प्राउट्स एक कप 75 मिलीग्राम। लाल पत्ता गोभी एक कप 50 मिलीग्राम। फूलगोभी एक कप कटी हुई 48 मिलीग्राम। ये सब्जियां सभी पोषक तत्वों से भरपूर होती हैं, antioxidant से भरपूर होते हैं। अगर ब्रोकोली को लंबे समय तक उबालने के बजाय थोड़े समय के लिए उबाला जाए तो इसमें Vitamin C भरपूर मात्रा में होता है। कीवी। कीवी में Vitamin C प्रचुर मात्रा में होता है। अगर आप 100 ग्राम कीवी खाते हैं तो आपको लगभग बानवे मिलीग्राम Vitamin C मिलेगा। दरअसल कीवी में संतरे से भी ज़्यादा Vitamin C होता है। कीवी में फाइबर और फ्लेवोनोइड और कैरोटीनॉइड नामक विशेष पदार्थ भी होते हैं जो आपके शरीर की रक्षा करने में मदद करते हैं। लाल बेल मिर्च, शिमला मिर्च। हरे, लाल और पीले विभिन्न रंगों में आने वाली शिमला मिर्च में Vitamin C भी भरपूर मात्रा में होता है। 100 ग्राम लाल शिमला मिर्च में 127 मिलीग्राम Vitamin C होता है। शिमला मिर्च विटामिन ए, बी, ई और के के साथ साथ पोटेशियम, फोलेट, मैंगनीज, फास्फोरस और मैग्नीशियम का एक अच्छा स्रोत है। अमरूद। अमरूद में Vitamin C भरपूर मात्रा में होता है, जो आपके लिए अच्छा है। 100 ग्राम अमरूद में 228 मिलीग्राम Vitamin C होता है। इसमें संतरे से भी अधिक Vitamin C होता है। अमरूद अन्य विटामिन जैसे vitamin A, beta carotene, lycopene और विटामिन बी छह से भी समृद्ध है। आंवला। आंवला Vitamin C से भरपूर होता है। 100 ग्राम आंवले में 600 मिलीग्राम Vitamin C होता है। आंवला Vitamin C का पहला खाद्य स्रोत है। यदि हम दिन में एक या दो आंवला फल खाते हैं तो हमारे पास एक दिन के लिए पर्याप्त Vitamin C होगा। आंवला हर मौसम में नहीं मिलता, इसलिए आंवला को कच्चा खाकर भी Vitamin C प्राप्त किया जा सकता है। आलू और सलाद भी Vitamin C से भरपूर होते हैं। गाजर और टमाटर में भी Vitamin C पाया जाता है।
If you enjoyed this video, don't forget to subscribe to our channel for more content like this.